प्यारे बच्चो, मैं सुफले सिंग आपका स्वागत करता हूँ आपके यूट्यूब चैनल गैलेक्सी क्लासेस में आज हम लोग पढ़ेंगे समिधान की प्रष्ट भूमिंग कि समिधान जो है कैसे धीरे धीरे लिखा गया है ठीक है समिधान की प्रष्ट भूमिंगे आपका एक दो वीडियो में हो जाएगा फिर उसके बाद समिधान को एक लाइन से पूरा याद करते हुए चलेंगे या घोलते हुए पीते चलेंगे कैसे लिखा गया समिधान किस ने लिखा और कैसे लिखा यह तो सभी लोग जानते को कि समिधान सभा थी और इसको यह इतने दिनों में तीन साल में लगभर लिखा गया लेकिन इसकी प्रष्ट भूमी जो है बहुत पहले से बनने लगी थे यानि कि समिधान में जो 395 अनुछेद हैं इसमें से आधे से जादा तो ब्रिटिस काल के ही बने हुए हैं क्या ब्रिटिस काल के ही बने हुए हैं 500 से जादा अनुछेद जो है यह बिच्फिषिव बना के चले गए थे बाद में तो कुछ ही जो है इधर उधर से नकलमार की रिख दिया गया अब जो है हां तो जो हैंंगरेजों कि बात आती है कि अंगरेजों ने ही समिधान को जब जольшеा अंग्रेजों के अगर बात करें तो कब से 16 सो से 16 सो में अंग्रेज आ गए 16 सो में अंग्रेज आ गए तो पहले अंग्रेज क्या करते थे अंग्रेज क्यों आए अंग्रेज आए थे बेपार करने अंग्रेज क्यों आए अंग्रेज आये थे बेपार करने, सभी लोग जो है इधा से उधार दूसरे तीसरे देश जो है जाया करते हैं, तो अंग्रेज जो है यूरोप से भारच चले आये, ठीक है अंग्रेज जो है यूरोप से भारच चले आये, अंग्रेज ही नहीं, पुर्तगाली भी आये थे, ब्रेटेन के लोग भी आये थे, डच लोग भी आये थे, निदरलेंड के लोग भी आये थे, फ्रांच के भी लोग आये थे, बहुत सारे लोग आये थे, पुर्दगाल के भी आये थे, बहुत सारे लोग आये थे, तो बहुत सारे लोग आये थे, यहां पर क्या करने लगे, ब अपार करने लगे सरह तो बैपार्व करने आय। उन्हां ने ईस्ट अंडिया ancheश्ष स्थापना किया थे आय तो थे जब पहली बार समिध्री मार की खोज किया था तो पा apparently 1498 में पुर्दगाली था वसको डिगा मा वो आया था भारत ठीक है वो भारत आया था लेकिन क्या है कि जह है इसके बाद यहां से यहां तक ठीक है 1498 में ठीक है 1498 से 16 से 1757 से 1857 तक क्या हुआ ठीक है तो यह चीज हमें पढ़नी है अगर आप इसे देखिए यहां पर पुर्दगाली आये थे 1498 में पुर्दगाली आये था वासको डिगामा भारत आये था ठीक है अब वो आया और 1600 में जो है ब्रिटिस इस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हो यानि की इस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हो इस्ट इंडिया कंपनी की यहां पर 1600 में स्थापना हो गी अब देखें यहां से यहां तक क्या करते थे वह सामान लेते थे और वहां बेज थे यहां पे खरीदते थे और वहां बीज देती थे जाकर तो उनको क्या मिल जाता था मुनाफा था ठीके पचास परसं कमाया यहां से चीज खरिते थे वहाँ बेशते थे यही 100 साल किया। उसके बाद यहां पर इस इंडियर कंपानी यानि कि उन्हों इस इंडिया कमपनी के श्ठापना होगे ठीक है उसके बाद आगे जब East India Company की स्थापना हो गई तब क्या होने लगा कि East India Company की स्थापना हो गई अब भाई यहां पे रहने लगे वो लोग अब रहने लगे तो अधिक से अधिक चीजों को वो खरीदने लगे यहां के किशानों से वो अधिक से अधिक चीजे खरीदने लगे और जब किसान जो ह नहीं दे पाता था, तो उस पर अत्यचार करने लगे, यह जबरजस्ती उपजाने लगे, ठीक, ऐसा होने लगा, और फिर क्या हो गया, तब जब जबरजस्ती कुछ करने लगे, तो उनकी राह में रोणा बन गए, कौन बन गए, राजा लोग, यहां के जो राजा होते थे, वो अंग्रेजों से जह है जह है क्या करने लगे दुस्मनी हो गई क्यों क्योंकि अंग्रेज यहां पूरे लोगों को जह है क्या करते थे समान खड़िते थे और ले जाते थे तो वो जह है लोग जह है उनको समान अंग्रेजों को बेज देते थे और कर ठीक ढंक से राजा को नहीं दे पाते थे या लोग बीच में अटक गए लोग बीच में अटक गए अंग्रेजों का लोगों से लेना देना था अंग्रेजों का जह है राजाओं से भी लेना देना था राजा को अंग्रेजों लोगों से लेना देना था यानि कि जनता से तो इसी तिकड़ी में क्य हुआ राजा का सूर्त नहीं हल हो रहा है फार ocos e2 फिक क्योंकि आंग्छे जो थे निगीज जब हो गए तो अंग्रेज जोके साथ इनका युद्ध होने लगा, क्यों कि वो अंग лишь यहां से बहुत सारी चीजे ससते दामों पर लेने जाने लगे, इसलिए राजा को अच्छा नहीं लगा और राजा उनके बीच हो गई युद्ध, ठीक है, तो वही जो है जब, जब बहुत ही क्या हुआ, कि जह है सौ साल हो गया करते करते बैपार तो यहाँ पे राजाओं की इनसे दुस्मनी हो गई जब जह है बिलकुल सीमा से पार हो गई तो यहाँ पे दुस्मनी हो गई अब यहाँ पे क्या हुए 1775 आपने जानते हैं पलासी का युद्ध हुआ क्या हुआ पलासी का युद्ध हुआ ठीक है और दूसरा बकसर का युद्ध हुआ ठीक है क्यों कि राजा और अंग्रेजों की नहीं पड़ती थी क्योंकि दोनों ही एक दूसरे का स्वार्थ पूरा नहीं कर पाते थे अब क्या हुआ पलासी का जो युद्ध हुआ आप जान ठीक है बंगाल के राजा जो थे बंगाल के राजा थे यह नवाब थे और किसके बीच हुआ था रॉबर्ट कलायू ठीक है रॉबर्ट कलायू के बीच हुआ था कलायू ठीक है तो इनके बीच हुआ था पलासी के बंगाल के राजा देखे बंगाल यहां पर यह बंगाल था पश्मी बंगाल फिर बंगाल में पश्मी बंगाल भी था उसी में बिहार भी था उसी में च्छतिस गड़ था उसी में उड़ीसा थी ठीक है यानि कि एक चौथाई भारत तो एक चौथाई भारत तो क्यों बंगाल में रहता था ठीक है एक चौथाई भारत तो पांच- समझ यह पूरा बांगलादेश पश्मिबंगाल और विहार जारकन ओडीसा तीज पांचों चीजे जो कहां थी वह बंगाल की थी ठीके वह बंगाल में लगती थी और भारत सोने की चिडिया था क्योंकि यहां पे बहुत धन था भार सोने की चिडिया थी बहुत धन था और उतने बार लोटा गया फिर भी बहुत ज्यादा जह है सच्छम था उपर से भारत की अगर बात करें तो सबसे जदा सच्छम पश्मी बंगाल था यहां पे बहुत ही ज्यादा मात्रा में चीजे उब जाती थी, क्योंकि यह गंगा ब्रह्म पुत्र का depende था, इसलिए यहाँ पे बहुत सारा धन होता था, यह बहुत जादा धन रहती थी, ये आपसे question एक जाम में पूछा गया है कि भारत का सबसे समरत धराजी कौन सा था उस समय तो वो था पश्मी बंगाल ये एक जाम में आपके question पूछा गया है ठीक है सबसे समरत धराजी ठीक है तो प्लासी इसी लिए जितनी भी राफ़त आई है वो सब बंगाल में आई है जितनी भी आफ़त आई है वो बंगाल में आई है पासे समझेगा पश्मी बंगाल ठीक है पश्मी बंगाल समझेगा ठीक है पासे पश्मी बंगाल तो Robert Clive जीत गया, बंगाल का राजा जो था, वो हरय को था, सिराजुद दौला, सिराजुद दौला, ठीक है, यानि कि जहे, इसने इसका, Robert Clive ने इसका जहे, सिर फार दी, याद करिएगा, कि भारत का पहला युद्ध था या अंग्रेजों के साथ, ठीक है, प्लासी का कड दिया और फिर पूरे भारत पर हावी हो गए प्लांसी के बाद मतंव यहां से जह है हम्ला करना चालू कर दिस warto बख्सर का युदी किसके साथ हुआ ये अवद के नवाप थे अवद के नवाप कि सेना थी प्लस बंगाल की नवाप की सेना थी ठीके पलस बंगाल के थी ठीक है यानि कि जो है तीन राजियों की सेना ये लड़ी थी यानि कि पूरा दिल्ली लड़ा था अब पूरा अवद लड़ा था बंगा लड़ा था ये अंग्रेजों के साथ लड़े थे बकसर का ये ये कहा हुआ था बासे बिहार बासे बिहार ये सारे कोशन जो हम पहोगे जो कभी नहीं भूल पाओगे ठीक है पासे पश्मी बंगाल बासे बिहार ऐसे आपको confusion रहेगा लेकिन एक बार ऐसे देख लेंगे तो आपके दिमाग में कभी भी confusion नहीं आएगा कभी भी जिंदगी में चाहे आप दस साल न पढ़िये लेकिन confusion नहीं आएगा ठीक है ग्यान यहीं होता है यह थोड़ी नहीं होता है पेपर देने जा रहे हो मार जाए किताब पल्टे जा रहे हो यह नहीं होता है ग्यान वो होता है जो एक बार पढ़ लिए फिर जिंदगी में नहीं पढ़ेंगे और हमारे अंदर रहेगा वो ग्यान होत तो याद रखेगा ऊपर से जब स्टार्ट करेंगे सिर यह भारत हो गया पूरा सरी और सिर से जह है उन्होंने मारना चालू कर दिया तो सबसे पहले सिर पर हमला किया बकसर के दिनिसो चॉट में हुआ था और यह जाए सब्तावन में हुआ था दिल्ली में जह है कौन था यह साहलं दुतिय था साहलं दुतिय था और बंगाल में कौन था मिरकासिन था ठीक है अंग्रेज मून्रो था ठीक है तो इतनी चीजों से जह है इन्होंने जह है भारत में अपने पैर पसार दिये क्या कि यह भारत में अपने पैर पसार दिये और अंग्रेज जह है यहां पर जो है जमने बसने लगे प्राशी का युद्ध था और इतने तो इसे कहा गया company का सासन इतने सासन को company का साथन कंपनी का सासन ठीक है सासन पूछा गया आपके जामे कमपनी का सासन कब से कब तक रहा तो यह यह क्या था बैपार यहां पर किये थे अंग्रेजों ने बैपार किया मातर ठीक है यहां पर बैपार किया कमपनी का सासन इतना कमपनी का सासन रहा फिर उसके बाद क्या हुआ यह हो गया ताज का सासन किसका ताज का सासन किसके केवल केवल क्या आये थे पहले अंग्रेज केवल आये थे बनकी आये थे क्या बनकी आये थे बेपारी बनकी आये थे बेपार करने आये थे वो राज करने नहीं आये थे बेपार करने आये थे तब प्लासी के युद्ध के बाद अब क्या है 1773 एक नियम बना 1773 का एक नियम ब यहां पर नियम बने 1857 के बाद, यहीं कि 1858 का नियम था, उसके बाद 1909 का नियम था, मारले मिंटो सुधाजी से कहा जाता है, 1919 का नियम था, मारले चंसफोर्ट सुधाजी सको कहा जाता है, 1935 था, 1935 यानि कि भारत सासन अदियम और यहीं से यहीं भारत सासन नियम ही क्या बन बन गया था इसी usule ले लिए गये थे संद्रान बनाने ती और पहरP Quiet आधिनियम था ठीक है तो इतने ही नियम हमको पढ़ने आज 향म लोग यह वीडियो में इनको पढ़े ढ़opp random कि यहाँ से पढ़ते हैं 1773, 1773 में जो आया था, ठीक है, एक अधिनियम आ, 1773 का अधिनियम, यानि कि ये नियम होते थे, अधिनियम, क्या था ये नियम, ये था, रेगुलेटिंग एक्ट, रेगुलेटिंग एक्ट, यानि कि हिंदी में भी कहा गया, रेगुलेटिंग एक्ट, ठीक है, रेगुलेटिंग एक्ट कहा गया इसे, ठीक है, 1773 वाला, रेगुलेटिंग एक्ट कहा गया, इसमें क्या था, रेगुलेटिंग एक्ट में, जैसे आ करते हैं, ज्यादा करते हैं, रेगुलेटर होता है, गैस में रेगुलेटर होता है, कम करते हैं, ज्यादा करते हैं गैस को, ठीक है, पंखे में भी रेगुलेटर होता है, कम कर देते हैं, ज्यादा कर देते हैं, तो रेगुलेटर होता है, रेगुलेट करना, रेगुलेट का म कंपनी पर नियंद्र कर लिया अभी तक क्या थे कंपनी जो थी वह बैपारी थे कंपनी क्या थे बैपारी थे लेकिन इससे क्या हुआ कि जो वहां का सासन था ब्रिटन का सासन था यह नहीं कि ब्रिटन की महरानी जो ब्रिटन की महरानी थी उसने इन कंपनीयों पर नियंद्र हो जाएं और ये कहां चले जाएं अमेरिका चले जाएं अमेरिका चले जाएं बैपार करने कुछ दिन बैपार करें फिर खुब पैसा हो जाएं तो वहां के राश्पती बन जाएं है ना राश्पती बन जाए तो यहां की जो मोदी हैं उनसे कहें कि यहां की सरकार क्या करेगी तुम हमें भी दो अब उसका भाग हमें भी दो तो वही कुछ यहां भी हुआ था क्या कि ब्रेटन की जो संसद थी उन्होंने कमपणी पर नियंतरन करना चालू कर दिया था तो नियंतरन करना चालू कर दिया किसने ब्रेटन ने कमपणी पर नियंतरन किया था ब्रेटन की महरानी ने ब्रेटन की सांसद ने सांसद ब्रेटन की जो संसद होती है या महरानी होती थी महरानी ठीक है ब्रिटन की जो संसद या महरानी कमपणी पर नियंतर्ण किया कमपणी पर नियंतर्ण किया ठीक है कमपणी पर कंट्रोल करने लगी वही कंट्रोल को ही रेगुलेट कहा जाता है तब फिर क्या हुआ इससी क्या हुआ इस इसने दिया जन्रल जन्रल को जन्रल पहले जहें गवर्नर हुआ करते थे ठीक गवर्नर गवर्नर को गवर्नर जन्रल बना दिया गवर्नर जन्रल बना दिया जन्रल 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 जो लगता है यह सरकारी सब्द होता है तो पहले तो गवर्नर ही होते थे जैसे रोबर्ट कला यह क्या था के यह क्या था यह गवर्ना था रोबर्ट को लाइब गवर्ना था ठीक है लेकिन वही क्या हुआ बाद में जाहें ग गभवनर्णर्न वह गया अब जो है गवणर्णर्ठ चनल्न रोगह ठेन गवर्णर्र पुछा जाता है भारत का परतम गवेरनर तो लोपर्ट कला होगा दोट पूछसा जाता है भारत का प्रतम गवेरनर जन्रल कौन था तो कौन था यह वार इन क्पेंग है Čस टिंग स्ट님이 ночि तिक टीक करवर इन हैंस्टीं अमक्टीं ते यह आंतिम गवरनर अर्फ परतम गवनर जनरल हो ओग Gir equation और स्थ लगे वर हशने लगे यानिशन् रच पयर निंतर रखे-टमिल इस पैहला ऐदानी पुरे बंगाल के गवनर जनरल वो ठीक वर मिल गया सबसे पहले उन्हीं मिला था अमारानी का bor ब्रुठैनल ह सbसे पहला नियंतर Com consistent नियुणिया क्या देखें पूछी और पूछे गई है पिर उसके बाद क्या हूइ अब क्या है कि जो खती इसके अनुसार कम करने लगी थी यह इनकी काम करने लगे थे फिर क्या हुआ है अब देखे अब अब कंपनी इनंके अनुसार काम करेगी वह झाँ तो क्या हुआ हिसे प्लासी का युदु द्ऴाश का युदु कि मालुम था बहुत ज़ादा जाते हो पुलिस के पास पुलिस कहा ले जाती नियायाले में तो क्या हुआ इसी लिए नियायाले की स्थापना हुई नियायाले की स्थापना क्यों हुई क्यों हुए क्योंकि अब उनको मालम था बहुत जादा लड़ाई दंगा होगा इस एक्ट के अंसार उनको पहले से माल 1774 में लाग हुआ था तो 1774 में यह चीज हुई ठीक है इसके तरीक और भी अब यह जह है कंपनी वाले सीधा जह है ब्रिटन की कहने पर ही चलते थे यानि कि वो केवल जह है जह है जो जितना वो कहते थे उतना करते थे बाकी कुछ नहीं करते थे तो इतनी चीज समझे क्या सम संसद महरानी पर नियंतर करने लगी थे तो इससे क्या हुआ इससे यह हुआ कि गवर्णर को गवर्णर ज कहा जाने लगा और यह परथम कौशनल कों महरानी और उसक्राइब लड़ाई ज्गढ़ाब होगा इस लिए न्याले की स्थापना के गई बस इतना आपको थोड़ा साधा Meter यही थोड़ा सा आपको हमेशा के लिए जानना है कभी भूलना नहीं है हमेशा के लिए जान जाए क्या दो तीन पॉइंट रेगुलेट से मतलब नियंतरण उनके नियंतरण में हो गया गवर्नर जनरल कोई ठपा मिलेगा गवर्नर जनरल का पद मिल गया वारें रिस्टिंग इंडियाच पिल्च करने के बाद कि एक हौनी मया कि उसनिं क्या कि यानि की राज करना अलग कर यानि कि पिट्स इंडिया एक्ट में क्या हुआ बैपारी वर्ग अलग हो गया बैपारी ठीक है बैपारी वर्ग अलग कर दिया इसने यानि कि कुछ आदमियों को उसने लगा दिया कि तुम के ओल बैपार करोगे और कुछ काम नहीं करोगे और कुछ विक्तियों को लगा दि तो यहां कि दो वर्गों में बढ़ गया क्या बैपार और प्रसासन ठीक है उनका तो यह था कंपअई थी दो वर्गों में बढ़ गिए बैपारी लोग अलग हो गए और प्रशाषन वाले लोग अलग रहे गए बैपारी ईख़ु को कहा गया बोर्ड आफ डारेक्टर क्या कहा गया बोर्ड आफ डारेक्टर डायरेक्टर ठीक बोर्ड आफ डारेक्टर जैसे डारेक्टर निर्देशन क्या करता निर्देशित करता क्या कि कंपनी कैसे चले वह वैपारी होता है कंपनी को कैसे चले वह डारेक्टर होता है हर कंपनी में होते हैं आज भी क्या होते हैं डार्ब्रेक्टर होते हैं वो कमपणी को जो है pakनोलेट करते हैं नियंतरक्ते या यह यह उस समय भी था ठीक है और यह थे Willow उभ्क खु macht रोटर Corey पूर्ड कन्ट्रोलर कं實 zwei यह कमट्रोलर थे रहने की वैपार करते थे ठीक है तो ये दो उसमें बट गया ठीक है पहले क्या थे जो वैपारी ही थे वही पर क्या करते वही सासन करने लगे थे जो वैपारी थे वही सासन करने लगे थे लेकिन 1814 है राजशा बन बैठ है यह सब कुछ करने लगे लेकिन बाद मेशाचन गई क्ञ़्राइब ड्रशाचन करने या यह लिग हो गई इससे समझी यह थी कि उच्छरे लेकिशाचन जो है तो था यह बोडवाण लोगों का बैपारी वर्ग अलग हो गया और प्रशाशनकारी अलग हो गया इतना आपको पिश इंडिया एक्ट में याद रखना है कि ये दो चीजी हो गई फिर उसके बाद प्या हुआ तीसरा और लास्ट, ठीक है, तीसरा और लास्ट है, क्या है, 1833, ये 1833 अधिनियम, ये मुख्य है आपका, इसमें क्या हुआ, 1833 में क्या हुआ, देखें, 1833 में क्या हुआ, अब जैसे हमने बताया, वो दो लोग हो गया, एक बैपारी वर्ग हो गया, और एक सासन वर्ग हो गया, ठीक है, तब आप देखें, अगर आपको, एक ही विक्ति को, अगर दो चीज़े सोपी जाएं, कि या तो बैपार कर लो, या तो सासन कर लो, या तो आप राजा बन जाओ, या तो बैपारी बन जाओ, आपको अमेरिका का कह दिया जाए, कि या तो आप राजा बन जाओ, या तो बैपारी बन जाओ, अब क्या बनोगे, आप कहोगे हमें राजा बना दू, यानि कि सासन करना ज्यादा अच्छा लग गया, बैपारी क्या, अब तो सासन से ही इतना पैसा आठ रहे थे, क्या करही लोगों से इतना ज्यादा ले रहे थे, कि बै कर दिया क्या इन्हेंने रखा सासन करना इन्हों ने जारी रखा पहला क्या है नोने बैपारी वर को समात कर दिया और क्यों सासन करना इस्टार्ट रखा या नहीं कि बोर्ड आफ कंट्रोलर ठीक है बोर्ड आफ कंट्रोलर जारी रखे और बोर्ड आफ जो है डिरेक्टर जो है नोने समात कर दिया तो इसको कर दिया इन्होंने समात अब इनको सास करना ज्यादा अच्छा लगा इनको जब सासन करना ज्यादा अच्छा लगा तो यह अब सासन ही करेंगे क्या करने लगेंगे सासन ही करेंगे अब सासन करने के लिए उन्होंने क्या किया क्योंकि इनको सासन अच्छा लगा कि भाई दो लोग आपको अगर दो अपसन मिले दो में से क्या करोगी तो आप सासनी करना चाहोगे इन्हों ने भी यही किया सासन किया अब सासन करने के लिए क्या किया इन्होंने जो बंगाल का गवर्नर था ठीक है बंगाल का गवर्नर था उसे भारत का गवर्नर जन्रल बना दिया यानि कि संपूर भारत का गवर्नर अभी त भारत का गवंदर जन्रल बन गया ठीक है गवंदर जन्रल भारत का कर गवंदर जन्रल बन गया ठेकर-बन इस समय कौन सा लाड् decision batting लाड ब teamwork jon भैटिंग अ कि लाड लाड विलियम बैटिंग था क्या पूछा जाएगा बंगाल का अंतिम गवर्णर जन्दल तो लाड विलियम बैटिंग भारत का प्रथम गवर्णर जन्दल तो लाड विलियम बैटिंग पूछा जाएगा बंगाल का प्रथम गवर्णर जन्दल तो वर इन हैस्टिंग बंग भारत का गवर्नर जनरल बना दिया नहीं कि पूरे भारत पर इनको सासन करना था इसलिए भारत का इन्हों ने बना दिया तो क्या हुआ तब तो ठीक है रहा ठीक है लेकिन एक और काम हो गया उस समय इनको कुछ अच्छा भी अपने आपको दिखाना था इनको कुछ अच्छा भी अपने आपको दिखाना था कि हम बहुत अच्छे हैं ठीक है क्योंकि अगर इन्हों ने इन्हों ने सती परथा का इंत किया इन्होंने सती परथा का इंत किया इन्हों ने अंगरेजी सिच्छा का परचाव करना चालू कर दिया इन्हों ने इनको समाचिक कार्था थे समाजिक कARS लिए कई सारे परथाओं सुमाः कर दिया ठीक है एक इसे प्रथा थी इसी समय कानून बन गया था दास प्रथा को मुक्त करना यह अधिनियम बन गया था क्या बन गया था अधिनियम बन गया था दास प्रथा को मुक्त करना यह अधिनियम मत्तब कानून की किताब में लिखा जा चुका था कि अब कोई भी राजा जो है दास नही रखेगा, यह चीज़ इन्होंने कह दिया, इनका उसमें स्वार था, एक तुँ इनको अच्छा दिखाना था, समाजिक दिखाना था कि हम प्रें त्वह तो हिंदूस्ताने उनके जहांसे में आयेंगे और पड़े रहते थे अगर ये दास्ता से मुक्त हो जाएंगे तो क्या करेंगे खेती किसानी करेंगे अब खेती किसानी करेंगे तो करकिसों देंगे अंग्रेजों को देंगे तो इसलिए अंग्रेजों ने और बावन गड़ थे यहां पर पता नहीं कितनी रियासते थी पूरे लाब होने वाला था, इसलिए इन्होंने ये किया, ऐसा कुछ लोग कहते हैं, और इनको अच्छा भी दिखाना था, इसलिए भी कुछ लोग ऐसे कहते हैं, तो दास प्रथा को मुक्त करना एक अधिया बना दिया, फिर 10 साल के बाद, यानि कि ये अठारा सो क्या चलना था, त दास मुक्त हो गया था, इलन बरो के काल में, एल है, एन है, सब बराबर हो गया, यानि कि चाहे लोवर जाती का हो, चाहे एन से कोई जाती बना लो, एन से कोई जाती बना लो, सब क्या हो गया, बराबर हो गया, बरो का मतब बराबर, यानि कि हर जाती वाले बराबर हो गया दाशप्रथा को मुक्त कर दिया तो इतना हो गया इसमें ठीक? इतना हो गया इसमें फिर उसके बाद कया है? एक और जा है इसके साथ ही है 1833 हो गया 1880 यहाँ पे 4 कम 1819 13 1819 1318 में एक अधियम बना इसमें क्या हुआ? कम्पनी में भरती ठीक है company में company में भरती जो होने लगी वो परिच्छा देने के बाद होती थे क्या परिच्छा देने एक सामानी सा paper होता था दोड़ोड होती थे तब जाके उनके भरती होती कमपनी में भरती परिच्छा के अधार पर होने लगी यहाँ पर पहली बार परिच्छाओं का योजन किया गये यानि कि कमपनी में जो भरती होगी परिच्छाओं के अधार पर होने लगी तो इस अधार पर यहाँ पर भरती होने लगी तो इतना सब चीजे हुई थी यहां पर अठारा सो से लेके सो साल में सो साल में आपको चार साल याद रखने है क्या सो साल में आपको चार साल याद रखने है फिर जह है इसके बाद ताज का सासन अभी तक तो कंपनी का सासन था अब रहेगा ताज का सासन ताज कमता ब्रिटेन कराउन का सासन यानि कि ब्रिटेन का सीधा सीधा सासन अभी तक क्या रहा अब जिसे यहां से यहां तक क्या हुआ सो साल में इन्होंने खोब जबरजस्ती जो है लोगों से मेहनत कराई दास परथा से मुक्त करा दिया और बहुत ज़्यादा लोगों को लूटने लगे क्योंकि कमपनी कर रही थी तो उसको चाहिए अधिक से अधिक मुनाफ़ा चाहिए कमपनी के सासन यानिको उनको अधिक मुनाफ़ा चाहिए लोगों से जबरजस्ती काम करा रहे थे मार कूट के करा रहे थे जबरजस्ती करा रहे थे पैसा नहीं दे रहे तो क्या हो गया 20-Port हो गया. तीक है? 20-Port हो गया. आप कोई लगातार पैसा काम कराता रहे आपको पैसा ना दे तो आप क्या कर ओठी yacht घचा बिद्रोग कर दोगे और यही बिद्रोग हुआ था कब 1857 में. हीक है? 1857 में पर्थम सौतवनता संगराम हुआ था और वही बिद्रो हो गया था उसी बिद्रो के बाद जहे Britain ने सीधा सीधा सासन करना स्टार्ट कर दिया था कि अब company नाम की चीज समात कर दिया था company अब नहीं रहे गई यहाँ पर अब सीधा Britain सासन करेगा ठीक है तो अगले वीडियो में हम आगी की कहानी जानेंगे तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए ठीक है